इस वीडियो में बात करेंगे दोस्तों इकाई छः की। इकाई छः का नाम है समाजीकरण। तेरह नंबर की आपकी यूनिट है, सबसे ज़्यादा नंबर की यही यूनिट है आपकी। तो बड़े क्वेश्चन दोस्तों यहाँ से ज़्यादा बनेंगे और छोटे क्वेश्चन भी दोस्तों एक दो क्वेश्चन बनेंगे। तो सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं। इस वीडियो से बाहर आपका कोई भी प्रश्न नहीं होगा, सारे प्रश्न हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो आइए चलते हैं पहले प्रश्न की तरफ। पहला प्रश्न है आपका, सामाजिक संबंधों को बनाए रखने का मुख्य आधार क्या है? इसका राइट आंसर होगा सामाजिक संबंधों को बनाए रखने का मुख्य आधार सामाजिक अंतःक्रिया है। अगला प्रश्न है, संस्कृति की स्थानांतरण कौन-कौन किसको करता है? एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को। अगला आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, संप्रेषण क्या है? इसका राइट आंसर होगा हम पारस्परिक अंतःक्रिया के लिए शाब्दिक एवं अशाब्दिक व्यवहार का प्रयोग करते हैं, इसे हम संप्रेषण के नाम से जानते हैं। शाब्दिक और अशाब्दिक जो व्यवहार का प्रयोग किया जाता है उसे संप्रेषण कहते हैं, अंतःक्रिया के लिए जो प्रयोग करते हैं, है ना। संप्रेषण की प्रक्रिया में दो या दो से अधिक व्यक्ति अपने विचार एवं भावों का आदान प्रदान करते हैं। सामाजिक संपर्क स्थापित करने में संप्रेषण के साधन सहयोगी होते हैं। अगला प्रश्न इंपॉर्टेंट दोस्तों, सूक्ष्म अंतःक्रिया को स्पष्ट करना है और इसके अथवा में है सामाजिक अंतःक्रिया को स्पष्ट करना है और इसके अथवा में है सामाजिक अंतःक्रिया क्या है, इसका अध्ययन कैसे करते हैं। दोस्तों एक बार तो आया है 2018 में डीएलएड में ये क्वेश्चन और एक बार आया है 2017 में। तो इसका दोस्तों एक मीनिंग एक निकलता है कि आपके पिछले साल के पेपर्स में से काफ़ी क्वेश्चन मिलने वाले हैं, तो आप पिछले साल के पेपर्स ज़रूर से देख लें। हमारे चैनल पर जाएंगे तो आप प्लेलिस्ट पूरी बनी हुई है, वहाँ पे आप सारे वीडियोस देख सकते हैं। वहाँ से आपके काफ़ी क्वेश्चन दोस्तों इस बार रिपीट होने वाले हैं, तो उसको ज़रूर से देख लें आप। अंतःक्रिया का सामाजिक अंतःक्रिया क्या है, इसका राइट आंसर होगा सामाजिक अंतःक्रिया स्वयं के सीखने का एवं समाज में स्वयं को ढालने का आधार है। इस प्रकार बच्चों में अनवरत रूप से सामाजिक व्यवहार की सही समझ विकसित होती है, जो समाज एवं संस्कृति के अस्तित्व को बनाए रखती है। सामाजिक अंतःक्रिया का हम दो स्तरों पर अध्ययन कर सकते हैं, सूक्ष्म और वृहद। सूक्ष्म अंतःक्रिया क्या होती है? व्यक्ति के मध्य तक ही सीमित है। इसमें एक व्यक्ति का दूसरे व्यक्ति के साथ पारस्परिक संबंध होने के कारण सामाजिकता के गुणों को ग्रहण करता है। और वृहद अंतःक्रिया क्या है? समुदाय, राज्य, राष्ट्र एवं अंतर्राष्ट्रीय स्तर तक विस्तार लिए होती है। इसमें व्यक्ति विशेष विस्तृत रूप से संबंध स्थापित करती है एवं एक दूसरे की संस्कृति के आचार विचारों के साथ आत्मसात करता है। अगला आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, प्राकृतिक समाजीकरण को परिभाषित करना है। डीएलएड 2019 में आया हुआ क्वेश्चन है ये और इसका राइट आंसर होगा जब बच्चा प्रकृति में स्वयं का विकास स्वतः ही करते हैं तथा प्रकृति के आगोश में रहकर समाज के तौर तरीके सीखते हैं तो यह स्थिति प्राकृतिक समाजीकरण कहलाती है।
और अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, समाजीकरण के विविध प्रकारों का संक्षेप में उल्लेख करना है। समाजीकरण के प्रकार हैं, पहला प्रकार है प्राथमिक समाजीकरण, दूसरा है सुनियोजित समाजीकरण, तीसरा है प्राकृतिक समाजीकरण। अब थोड़ा सा इनके बारे में भी जानकारी आपको देना है। तो पहला प्राथमिक जो समाजीकरण है, बच्चे के जन्म के बाद से ही समाजीकरण की प्रक्रिया प्रारंभ हो जाती है। यह प्रक्रिया बच्चों को उस परिवेश विशेष की उपज है जिसमें वह पल बढ़ रहा है। दूसरा है सुनियोजित समाजीकरण। यह बालकों को प्रेरित करने वाला समाजीकरण होता है जो पूर्व नियोजित होता है। इसमें माता पिता व समाज अपने तौर तरीके, रीति रिवाज बच्चों को सिखाता है। और तीसरा है प्राकृतिक समाजीकरण। बच्चा प्रकृति में स्वयं का विकास स्वतः ही करते हैं, अतः कहा जा सकता है कि प्रकृति के आगोश में रहकर बच्चे समाज और तौर तरीके सिखाते हैं। अगला प्रश्न दोस्तों, बालक के समाजीकरण का व्यक्तित्व के विकास में क्या महत्व है और इसके अथवा में है समाजीकरण की व्यक्तित्व के विकास में क्या भूमिका है। तो यहाँ बात करने वाले हैं पूरी इसमें। समाजीकरण की व्यक्ति समाजीकरण की व्यक्तित्व के विकास में भूमिका है। समाजीकरण की व्यक्तित्व के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका रहती है। समाजीकरण एक प्रक्रिया है और व्यक्तित्व का विकास उस प्रक्रिया का परिणाम है। समाजीकरण एक प्रक्रिया का नाम है और प्र, जो प्रक्रिया पूर्ण होने के बाद जो व्यक्तित्व का विकास होता है तो यह परिणाम निकल जाता है। समाजीकरण वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा व्यक्ति सामाजिक व्यवहार, धारणाएं, विचार, मूल्य आदि ग्रहण करता है और उन्हें अपने व्यक्तित्व का अंग बनाता है। व्यक्तित्व का विकास आत्म के विकास पर आधारित होता है। आत्म यानी कि खुद के विकास पर निर्भर होता है। आत्म की उत्पत्ति सामाजिक अंतःक्रिया में होती है। जिसको सामाजिक अंतःक्रिया का अवसर नहीं मिलता उनमें आत्म का विकास नहीं होता। आत्म का विकास एक प्रकार के कार्य ग्रहण, रोल टेकिंग से संबंधित है। आत्म प्रेरणाओं एवं अभिवृत्तियों को अंतर्विशिष्ट करता है। इसी से आत्म का स्वरूप बनता है। आत्म की उत्पत्ति सामाजिक अंतःक्रिया में होकर सामाजिक कार्य में विकास कार्य ग्रहण की सहायता से प्रेरणाओं एवं अभिवृत्तियों को अन्विष्ट करके होती है। किम्बलंग यंग का मत है आत्म की उत्पत्ति सामाजिक क्रिया के क्षेत्र में होती है, अतः यह सब क्रियाएं समाजीकरण की प्रक्रिया के अंतर्गत ही आती है। इस प्रकार व्यक्तित्व का विकास समाजीकरण पर आधारित है। प्रयोगों से देखा गया है कि बालक भूख बूझ जाने के बाद, भूख को बुझ जाने के बाद भी माँ के स्तनों को नहीं छोड़ता। वास्तव में दूध पिलाना केवल भूख शांत करने की विधि न होकर बालक के प्रति माता के स्नेह का भी परिचायक होता है। इस कारण दूध छुड़ाने का भी बालक के व्यक्तित्व पर प्रभाव पड़ता है। यदि बच्चे के प्रति उपेक्षा के कारण माँ उसे दूध पिलाना बंद कर देती है तो बच्चे के व्यक्तित्व में निराशा भाव और कटुता भाव आदि पनप सकते हैं।
इसके विपरीत यदि बच्चे के अधिक आयु तक, बच्चे को अधिक आयु तक अपनी माता का दूध पिलाती है तो वह उस पर निर्भर हो जाता है और आरामतलब बन जाता है। इस संबंध में परीक्षण यह भी देखा गया है कि जिन बच्चों का दूध तीन से छः माह की आयु के बीच छुड़ा दिया जाता है, उनमें सुरक्षा की भावना उन बच्चों से अधिक पाई गई जिनको नौ माह या इससे अधिक समय तक दूध पिलाया गया था। यह कहा जाता है कि अगर समाजीकरण की प्रक्रिया बच्चे के जीवन में छः प्रथम छः वर्षों तक उचित प्रकार से क्रियाशील न हो तो उसका स्थायी प्रभाव व्यक्ति के व्यक्तित्व के विकास पर पड़ता है। उदाहरणार्थ, एक आयु में असुरक्षा की भावना विकसित हो जाने पर मानसिक संघर्ष आरंभ हो जाता है, जिसके कारण कुछ बच्चे दब्बू और पलायनशील हो जाते हैं और कुछ बड़े आक्रामक एवं उद्दंड प्रकृति के बन जाते हैं। इसी प्रकार जन्म से लेकर किशोर अवस्था, युवावस्था, प्रौढ़ावस्था आदि में समाजीकरण द्वारा व्यक्तित्व का निर्माण होता है। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न दोस्तों, बच्चों पर विपरीत परिस्थितियां क्या प्रभाव डालती हैं, किन्हीं दो परिस्थितियों का उल्लेख करके समझाना है। डीएलएड 2015 में आया हुआ क्वेश्चन है ये, और इसके अथवा में है बच्चे हिंसा व नशाखोरी की ओर प्रवृत्त क्यों हो जाते हैं। बच्चे बड़ों से ज़्यादा संवेदनशील होते हैं, ये भेदभाव से परे सभी के प्रति स्नेह रखते हैं, ऐसा ही विश्वास व स्नेह बड़ों को बड़ों से चाहते हैं, है ना। परंतु बच्चों के पढ़ने व खेलने की आयु में उन्हें विपरीत परिस्थितियों में बचपन गुजारने के लिए मजबूर कर देना अमानवीय ही नहीं वरन मानवाधिकार के विरुद्ध भी है। इस तरह हम बच्चों का विश्वास खोने लगते हैं और बच्चे विपरीत परिस्थितियों में अपने अस्तित्व को कायम रखने के लिए गलत दिशा में प्रस्थान कर जाते हैं। इसके पीछे कई कारण हैं, जैसे निर्धनता, अशिक्षा, बड़ा परिवार, बच्चों में भेदभाव, माता पिता द्वारा बच्चे का परित्याग, अनाथ परिवार से पिछड़े हुए बच्चे, प्राकृतिक आपदा से प्रभावित बच्चे आदि, माता पिता से मनमुटाव आदि, है ना। ये बच्चे सामान्यतः हिंसा में विलुप्त हो जाते हैं और उनमें नशे की आदत पड़ जाती है। बाल प्रताड़ना में उन्हें घृणा, भय, उग्रता उत्पन्न हो जाती है। पारिवारिक मनमुटाव जैसे माता पिता का झगड़ना, शराब पीकर मारपीट करना आदि बातें बच्चों के मन पर गहरा प्रभाव डालती है। और हिंसा की हम बात करें तो बच्चा अपनी स्वतंत्र अभिव्यक्ति करना चाहता है और स्वतंत्र सोच रखते हुए निर्णय लेना चाहता है, तत्पश्चात एक जिम्मेदार नागरिक बनना चाहता है, परंतु विपरीत परिस्थितियों में बच्चे की दे, उचित देखभाल व उचित संरक्षण नहीं होने से तथा माता पिता, आस पड़ोस, मित्र आदि द्वारा उपेक्षित होने से बच्चा उग्र बन जाता है तथा उसमें बदले की भावना जागृत हो जाती है, वह हिंसा की ओर प्रवृत्त हो जाता है।
अगला है नशाखोरी। तो बच्चा घर, परिवार तथा आस पड़ोस में जो भी देखता है उसकी नकल करने का प्रयास करता है। आजकल बदलते परिवेश में माता-पिता अति व्यस्त रहते हैं, उनके पास अपने बच्चों के लिए समय नहीं होता, वे उन पर ध्यान नहीं देते, बच्चों से बात नहीं करते। बच्चा उनसे अपनी बातों को साझा करना चाहते हैं, परंतु वे बच्चों को झिड़क देते हैं और कहते हैं जल्दी बताओ या कहेंगे अभी समय नहीं है, बाद में बात करेंगे। बच्चा निराश हो जाता है। ऐसा कई बार होने पर बच्चा उस ओर चल पड़ता है जहां उसे सहानुभूति मिलती है और जहां उसको बात सुनी जाती है, चाहे उसके साथी उचित आदतों वाले हों या गलत, इससे उसे कोई फर्क नहीं पड़ता, बस उसकी सहानुभूति जिधर मिलती है वह उस साइड चला जाता है। इस प्रकार लाड प्यार के अभाव तथा उसे असहमत न दिए जाने से बच्चे नशाखोरी की आदत से ग्रसित हो जाते हैं। अगला प्रश्न दोस्तों, बाल प्रताड़ना एवं पारिवारिक मनमुटाव का बच्चों पर क्या प्रभाव पड़ता है? डीएलएड 19 में आया हुआ क्वेश्चन है ये, और इसके अथवा में है बच्चे को कक्षा में अपमानित करने से बाल मन पर क्या प्रभाव पड़ता है? 2016 में आया हुआ क्वेश्चन है ये, और इसके अथवा में है क्या बाल प्रताड़ना उचित है, स्पष्ट करना है। इसका राइट आंसर जो है, बाल प्रताड़ना पर बच्चों का क्या प्रभाव पड़ता है, तो इसका राइट आंसर देखेंगे। बच्चों को दिया जाने वाला दंड बाल प्रताड़ना है। यह शारीरिक, मानसिक, भावनात्मक होती है। यह किसी भी दृष्टि से उचित नहीं होता। छोटा बच्चा जिसे पूरी समझ नहीं है उसे डांटना भी एक मानसिक प्रताड़ना है। गलती हो जाने पर चपत लगा देना या स्कूल में उठक बैठक लगाना, कक्षा के बाहर खड़ा कर देना, स्केल से मारना आदि एक शारीरिक प्रताड़ना है। बच्चों के कक्षा में सबके सामने हंसी उड़ाना, नंबर कम आने पर उसे अपशब्द कहने की परिस्थिति में बच्चा या तो रोने लगता है या गर्दन झुकाकर एकदम चुप हो जाता है। इन सभी बातों पर बच्चे की भावनाओं पर ठेस पहुंचती है, जिससे वह अपने साथियों व अन्य शिक्षकों के सामने आने से कतराता है। उसे लगता है कि वे सब उसे पुनः प्रताड़ित करेंगे। बच्चा मनमौजी होता है और वही करना चाहता है जिसमें उसकी रुचि होती है। जबरन उसे स्कूल भेजना, गृह कार्य कराना, अरुचि वाले विषयों के प्रश्नोत्तर याद कराना, बात बात पर रोका टोकी, समय सीमा में बांधना, ज़्यादा शैतानी करे तो उसे हॉस्टल में दाखिला कराकर अपने दायित्व की इतिश्री कर लेना भी बाल प्रताड़ना की श्रेणी में ही आता है। ऐसी स्थिति में धीरे धीरे बच्चे की को पढ़ने की, खेलने की इच्छा समाप्त हो जाती है। वह चुपचाप रहने लगता है। वह अपने आप को कैदी की स्थिति में देखने लगता है और उससे वह मुक्त होने के लिए झटपटाता रहता है, जो कि उसके स्वाभाविक विकास को बाधा पहुंचाता है। पारिवारिक मनमुटाव का बच्चों पर क्या प्रभाव पड़ता है? बच्चों का लालन पालन परिवार में होता है, जहां उसे माता पिता का लाड प्यार, दुलार व संस्कार उसके व्यक्तित्व के विकास में सहायक होते हैं। बच्चा अपने परिवार में रहकर परिवार के सभी सदस्यों के प्रतिदिन कुछ ना कुछ सीख कर आत्मसात करता रहता है। लेकिन कभी-कभी ऐसी परिस्थिति भी बन जाती है जहां परिवार के सदस्य एक दूसरे से मन से दूरी बना लेते हैं, एक दूसरे की भावनाओं का आदर नहीं करते। अक्सर सदस्यों के मध्य टकराहट की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। उसका सीधा प्रभाव बाल मन पर पड़ता है। वह अंतर्मुखी चुप चुप रहने लगता है और अपनी प्रतिभा का पूर्ण प्रदर्शन नहीं कर पाता। माता पिता का अलगाव बच्चे में असुरक्षा का भाव उत्पन्न कर देता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, विशेष योग्यता वाले बच्चों के बचपन की स्थिति का उल्लेख करना है और इसके अथवा में है टिप्पणी लिखना है। विशेष योग्यता वाले बच्चों का बचपन, इसका राइट आंसर होगा विशेष रूप से असक्षम बच्चे जो चल नहीं सकते, देख नहीं सकते या सुन नहीं सकते, अपंग होते हैं आदि बच्चों की ज़िंदगी की कठिनाइयों के बारे में अनुमान लगाया जा सकता है। और हालत यह है कि महानगरों की व्यस्त ज़िंदगी जहां आधा वक्त कार्यस्थल तक पहुंचने की दौड़ भाग में निकल जाता है, वहीं अगर किसी व्यक्ति की यदि आंखें नहीं हैं तो वह चल नहीं सकता अथवा सुन नहीं सुन बोल नहीं सकता, तो उसकी ज़िंदगी की कठिनाइयों के बारे में सहज ही अनुमान लगाया जा सकता है। और हालत यह है कि न रेलें, न बस, न बाजार, न रेलवे स्टेशन और न बस अड्डे, यहाँ तक कि अस्पताल भी डिसेबल्ड फ्रेंडली नहीं है। न ही कोई इस बारे में ध्यान देता है जब तक कि ध्यान न दिलाया जाए। अगर विकलांगों के लिए काम करने वाली संस्थाएं भी इस तरह की मांग करती रहती है कि विकलांगों की समस्याओं पर हर बजट में विचार होना चाहिए, इस हर बजट में उनके लिए अलग से राशि रखनी चाहिए, इसका इस्तेमाल उनकी समस्याओं को दूर करने के लिए किया जाना चाहिए, उसके लिए नौकरियों में आरक्षण बढ़ाया जाना चाहिए। प्राइवेट सेक्टर में इस तरह की खास व्यवस्था होनी चाहिए कि वहाँ भी उन्हें आरक्षण मिल सके। अगला इम्पोर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, समाजीकरण की विभिन्न संस्थाओं का परिचय देते हुए शिक्षक की भूमिका का मूल्यांकन प्रस्तुत करना है। डीएलएड 2018 में आया हुआ क्वेश्चन है ये और अथवा में है इसके बालक के समाजीकरण की प्रक्रिया में शिक्षक की भूमिका का आलोचनात्मक जो है विवेचना करनी है और इसके अथवा में है समाजीकरण की प्रक्रिया में शिक्षक के कार्यों का उल्लेख करना है।
इसका राइट आंसर होगा बच्चे में समाजीकरण की प्रक्रिया विभिन्न संस्थानों के माध्यम से होती है, जिनका संक्षिप्त विवरण निम्न प्रकार है। पहला है परिवार। बच्चा जन्म के बाद अपने माता पिता, भाई बहनों एवं अन्य परिवारजन के संपर्क में आता है। बच्चा अपने लालन पालन के दौरान परिवार के विविध तौर तरीकों से परिचित होता है। सीखने की इस प्रक्रिया में परिवार के माहौल की अहम भूमिका होती है। बच्चे के सामाजिक जीवन की यात्रा सफल बनाने में सर्वप्रथम उसका परिवार आता है। माता पिता का सामंजस्य भरा साथ, लगाव, देखभाल एवं समझ बूझ से ही परवरिश पर बच्चे के भावी जीवन की नींव खड़ी होती है। अब दूसरे नंबर पर आता है विद्यालय। जीवन के प्रारंभिक वर्षों में शिशु घर की चार दीवारी से निकलकर विद्यालय के वातावरण में प्रवेश कर नवीन सामाजिक परिवेश से परिचित होता है। विद्यालय के नए सामाजिक परिवेश में बच्चा अपने हम उम्र संगी साथियों से विद्यालय की विविध गतिविधियों के माध्यम से परस्पर अंतःक्रिया के द्वारा सामूहिक जीवन के कला कौशलों को सीखता है। विद्यालयी शिक्षा बच्चे के व्यक्तित्व के निर्माण में अहम भूमिका निभाती है, उसे संस्कार दिलाती है ना। तीसरा है समुदाय। समुदाय सामाजिक अनुभवों का केंद्र बिंदु है। प्रत्येक समुदाय की अपनी प्रथाएं, परंपराएं, रीतियां, नीतियां बच्चे के सामाजिक व्यवहार के निर्धारण एवं विकास में सहायक होती है। समुदाय की सामूहिक क्रियाओं में भाग लेने से बच्चे के समाजीकरण में सहायता मिलती है। समुदाय की विभिन्न गतिविधियों व क्रियाकलापों के माध्यम से बच्चे का समाजीकरण होता रहता है। अगला है मित्र मंडली। समाजीकरण की संस्थानों में मित्र मंडली की अहम भूमिका होती है। बच्चा अपनी मित्र मंडली के साथ खेलते कूदते, पढ़ते लिखते हुए अनेक प्रकार के व्यवहारों को सीखता है, जैसे खेल, खेल के नियम, सहयोग, अनुशासन, समायोजन, परिणाम, नेतृत्व आदि। और अगला है शिक्षक। बच्चे के व्यक्तित्व निर्धारण एवं उसके समाजीकरण में शिक्षक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। शिक्षक के व्यक्तिगत, चारित्रिक एवं व्यावसायिक गुणों का प्रभाव बच्चे के व्यवहार पर पड़ता है। शिक्षक बच्चे की शिक्षण संबंधी नियमितताओं के साथ साथ आदत व व्यवहार संबंधी समाजीकरण करने में भी सहयोग प्रदान करता है। अगला है मीडिया। आज के बच्चे जन्म से ही मीडिया के प्रभाव में पल बढ़ रहे हैं, अतः मीडिया के व्यापक संसार में बच्चे अछूते नहीं हैं। बच्चा अपने बचपने से ही मीडिया के संसाधनों यानी TV, radio, tape recorder, computer, internet, पत्र पत्रिकाएँ, मोबाइल आदि का उपयोग करता हुआ समाजीकरण को नवीन अर्थ प्रदान कर रहा है। अगला है शिक्षक की भूमिका का मूल्यांकन। समाजीकरण की प्रक्रिया में शिक्षक का कार्य। बालक के समाजीकरण प्रक्रिया में परिवार के बाद स्कूल और स्कूल में विशेष रूप से शिक्षक आता है प्रत्येक समाज के कुछ विश्वास, दृष्टिकोण, मान्यताएं, कुशलताएं और परंपराएं होती है जिनको संस्कृति के नाम से पुकारा जाता है। यह संस्कृति एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को हस्तांतरित की जाती है और समाज के लोगों के आचरण को प्रभावित करती है। शिक्षक का सर्वेक्षण कार्य है इस संस्कृति को बालक को प्रदान करना। यदि वह यह कार्य नहीं करता है तो बालक का समाजीकरण नहीं करता है। शिक्षक माता-पिता के साथ बालक के चरित्र और व्यक्तित्व का विकास करने में अति महत्वपूर्ण कार्य करता है। फिर भी शिक्षक और माता-पिता एक दूसरे से दूर रहते हैं और संपर्क में नहीं आते। परिणाम यह होता है कि शिक्षक बालक की रुचियों, मनोवृत्तियों आदि को नहीं समझ पाता, इसलिए वह बालक का समाजीकरण उचित दिशा में करने में असफल होता है। इस प्रकार यह अति आवश्यक है कि शिक्षक और माता-पिता एक दूसरे के घनिष्ठ संपर्क में रहें और एक ही प्रकार के विश्वासों और दृष्टिकोणों को अपनाकर बालक का उचित दिशा में समाजीकरण करें। कक्षा और खेल के मैदान में, साहित्य और सांस्कृतिक क्रियाओं में शिक्षक सामाजिक व्यवहार के आदर्श प्रस्तुत करता है। बालक अपनी अनुकरण की मूल प्रवृत्ति के कारण शिक्षक के ढंगों, कार्यों, आदतों और रीतियों का अनुकरण करता है। अतः शिक्षक को सदैव सतर्क रहना चाहिए। उसे कोई ऐसा अनुचित कार्य या व्यवहार नहीं करना चाहिए जिसका बालक के ऊपर गलत प्रभाव पड़े, वह गलत दिशा में अग्रसर हो। जो प्रभाव वह बालक पर डालना चाहता है वह बहुत समय तक बना रहता है। अतः उसे अपने कथनों और कार्यों के केवल उन बातों का सुझाव देना चाहिए जिन पर समाज की स्वीकृति की छाप लगी हो। आगे है सारांश में हम कह सकते हैं कि शिक्षक बालक के समाजीकरण को प्रभावित करता है। अब इसका जो सारांश देख रहे हैं हम कि शिक्षक जो होता है बालक के समाजीकरण को प्रभावित करता है। शिक्षक के स्नेह, पक्षपात, बुरे व्यवहार, दंड आदि का सभी बच्चों पर कुछ न कुछ प्रभाव पड़ता है और उसका सामाजिक विकास उत्तम या विकृत हो जाता है। हार्ट, एफ डब्ल्यू हार्ट ने इस संबंध में परीक्षण किए हैं। यदि शिक्षक मित्रता और सहयोग में विश्वास रखता है तो बच्चों में भी इन गुणों का विकास होता है। यदि शिक्षक तनिक तनिक सी बातों पर बच्चों को दंड देता है तो उनके समाजीकरण में संकीर्णता आ जाती है। यदि शिक्षक अपने छात्रों के प्रति सहानुभूति रखता है तो छात्रों का समाजीकरण सामान्य रूप से होता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, जेंडर विकास के कारकों को स्पष्ट करना है। 2017 में आया हुआ क्वेश्चन है ये, और इसके अथवा में है जेंडर से क्या आशय है। 2016 में आया हुआ क्वेश्चन है ये, और इसके अथवा में है जेंडर का विकास किन कारकों पर निर्भर करता है। ये प्रश्न आया है 2015 में, और इसके अथवा में है जेंडर से क्या आशय है, जेंडर का विकास किन कारकों पर निर्भर करता है। दोस्तों ये तीन साल से क्वेश्चन रिपीट हो रहा है, तो इसका क्या अर्थ निकलता है कि आपके पिछले साल के पेपर्स में से दोस्तों अधिकांश प्रश्न आपके मिलने वाले हैं, तो आप पिछले साल के पेपर्स जरूर से देख लें। आप हमारे चैनल पर जाएंगे तो प्लेलिस्ट में आपको सारे वीडियोस जो हैं पेपर पिछले साल के मिल जाएंगे, तो आप वहां से सभी वीडियोस को देख लें और सारे प्रश्न को आप देख लें एक बार।
आइए जेंडर के बारे में जानते हैं। जेंडर का राइट आंसर होगा, जेंडर एक सामाजिक आयाम है जो हमें स्त्री व पुरुष होने की पहचान में विभाजित करता है। बच्चे के जन्म लेते ही एक कल्पना उभरने लगती है कि उसकी पहचान एक ताकतवर, शक्तिशाली, रोबीले, कमाऊ, व्यवहारिक, गुस्से वाले, पहल करने वाले व्यक्ति के रूप में होनी चाहिए। उसी तरह से जब कोई लड़की जन्म लेती है तो उसकी पहचान कमजोर, पराधीन, सहनशील आदि के रूप में होने लगती है। बालिका के संदर्भ में उसी समय से उसके समाजीकरण की प्रक्रिया शुरू हो जाती है। आजकल इस शब्द का इस्तेमाल आमतौर पर पुरुष के गुणों की प्रभुता दर्शाने तथा उन सत्ता संबंधों को बताने के लिए किया जाता है जिनके तहत पुरुष के गुण स्त्री के गुणों से ज़्यादा सत्ता वाले हैं, जैसे कमजोर के बदले ताकतवर आदि। पितृसत्ता का अहम मकसद है कि स्त्री और पुरुषों के गुणों में कोई मिलावट न हो। इससे काम का विभाजन, गुणों का विभाजन, सत्ता का विभाजन असमान रूप से होता है। इस असमानता की वजह से अक्सर स्त्रियों को कई सारे भेदभाव सहने पड़ते हैं, चाहे वह परिवार में हो, स्कूल में हो, धर्म संस्थान में हो या फिर सरकारी नीतियों में हो। जेंडर के विकास हेतु उत्तरदायी कारक कौन कौन से हैं? तो मुख्यतः तीन कारक हैं, जैविक का प्रभाव, दूसरा है सामाजिक प्रभाव और तीसरा है संज्ञानात्मक प्रभाव। अब थोड़ी थोड़ी जानकारी इन सब के बारे में हम ले लेते हैं। तो जैविक प्रभाव है बायोलॉजिकल, तो मानव में क्रोमोजोम गुणसूत्र का तेईसवां जोड़ा वो लिंग का निर्धारण करता है। सामान्यतः स्त्रियों में दो एक्स गुणसूत्र होते हैं जबकि पुरुष में एक्स और वाई होता है, एक एक्स होता है, एक वाई होता है। जेंडर विकास हार्मोन के बनने एवं सक्रिय होने से होता है। क्रोमोसोम गुणसूत्र लिंग विभेद निर्धारण करते हैं, जबकि संस्कृति व समाज जेंडर को सशक्त व सबल बनाने में अहम भूमिका निभाते हैं। अगला है सामाजिक प्रभाव सोशल में, इसका अ है माता पिता व परिवार। माता पिता परिवार जेंडर भूमिका तय करने में एक प्रभावी कारक है। इसके अलावा भी कुछ बहुत से अनेक कारक हैं जो जेंडर भूमिका को तय करते हैं, जैसे संस्कृति, विद्यालय, मित्रमंडल, मीडिया एवं परिवार के अन्य सदस्य। परंतु कई शोधों से स्पष्ट है कि इन सब में बच्चे के प्रारंभिक जेंडर विकास में माता-पिता का प्रभाव सबसे अधिक महत्वपूर्ण होता है। बच्चे के जेंडर विकास में माता-पिता दोनों की मनोवैज्ञानिक दृष्टि से महत्वपूर्ण भूमिका होती है। माताएं बच्चे का लालन पालन व देखभाल करती है तो पिता लड़के व लड़की के लिए प्रचलित सांस्कृतिक नियमों को सिखाने व खेलकूद भरी गतिविधियां करवाने की जिम्मेदारी निभाते हैं। इस प्रकार से दोनों ही बच्चे पर अपना प्रभाव डालते हैं। पिता अपनी बेटियों की तुलना में बेटों के समाजीकरण में अधिक सक्रिय रहते हैं। माताओं की तुलना में पिता बेटियों व बेटों के साथ विभिन्न व्यवहार करते हुए भिन्न व्यवहार करते हुए दिखाई देते हैं। इस प्रकार से जेंडर विभेदीकरण के विकास में अधिक भूमिका निभाते हैं। अधिकतर माता-पिता लड़के व लड़कियों को भिन्न भिन्न खेल व गतिविधियां सिखाते हैं। लड़कियों को बचपन में खेलने हेतु प्राय गुड़ियां ही दी जाती है तथा बड़ी होने पर भी अधिक सार संभाल वाली भूमिकाएं दी जाती है। और जहां दूसरी ओर लड़कों की तुलना में अधिक साहस वाले तथा खतरे वाले खेल खेलने दिए जाते हैं। माता पिता लड़कियों की तुलना में लड़कों को अधिक स्वतंत्रता देते हैं, जैसे कि घर से बाहर अधिक समय तक बिना देखरेख के लड़के रह सकते हैं, परंतु लड़कियां नहीं। अब तीसरा आता है संज्ञानात्मक प्रभाव। कोहलबर्ग ने जेंडर के विकास पर संज्ञानात्मक प्रभाव की भूमिका को निम्न प्रकार से बताया है। इसका स्तर वन है जेंडर पहचान, जेंडर इंडक्टिविटी। इस स्तर पर बच्चा जैसा भी अपने परिवार में रहकर सुनता है उसी रूप में जेंडर को देखता है। इससे प्रभावित होकर बच्चा स्वयं व अन्यों को लड़का व लड़की के रूप में देखता है। इस तरह से बच्चा जेंडर को एक स्थायी रूप में नहीं समझ नहीं देखता। और स्तर दो है जेंडर स्थिरता, जेंडर स्टेबिलिटी। इस स्तर पर एक समय के उपरांत जेंडर के एक स्थायी रूप से देखता है और मानता है कि लड़के पिता बनेंगे और लड़कियां माँ। वह समझता है कि अगर वह लड़का है तो वयस्क होने पर भी उसका वही जेंडर रहेगा। स्तर थ्री है जेंडर पूर्व स्थायित्व। इस स्तर पर बच्चा जेंडर को पूर्ण व स्थायी रूप से देखता है। वह समझता है कि यह एक जैवी जैविकीय कारक है, न कि बाल बढ़ा लेना अथवा वेशभूषा पहनना या फिर खेल खेलना। अगला जो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, जेंडर आधारित समाजीकरण की विभिन्न प्रक्रियाओं का उल्लेख करना है। निबंधात्मक प्रश्न है, आपके ये आठ नंबर का क्वेश्चन आने वाला है। रूथ हार्टले रूथ हार्टले के अनुसार जेंडर आधारित समाजीकरण चार प्रक्रियाओं के द्वारा होता है। छल योजना, धाराबद्धता, मौखिक संदेश तथा कार्यों से पहचान। सामान्यतः इन चारों प्रक्रियाओं में लिंग के आधार पर भेद किया जाता है तथा ये जन्म से ही शिशु के समाजीकरण का भाग होती है। छल योजना या हेरफेर या सांचे में ढालने की प्रक्रिया का तात्पर्य क्या है कि आप जिस तरह बच्चे को संभालते हैं। देखा गया है कि लड़कों को शुरू से सशक्त और स्वतंत्र व्यक्ति के रूप में देखा गया है। कुछ संस्कृतियों में माताएं छोटी सी लड़की के सभी कपड़ों, बालों के ढंग और साज श्रृंगार की तरफ काफ़ी ध्यान देती है और उसे कहती है कि वह कितनी सुंदर है। बचपन के इन शारीरिक अनुभवों का काफ़ी गहरा असर बच्चे के मान में उसकी अपनी छवि पर पड़ता है। वे अपने आप को एक खास रूप में देखने लगती है, यथा सशक्त या कोमल।
और दूसरा धाराबद्धता क्या है? धाराबद्धता वह दूसरी प्रक्रिया है जिसके अंतर्गत लड़के और लड़कियों का ध्यान विशेष चीज़ों या उसके खास पक्षों की निर्देशता किया जाता है। उसके उदाहरण है लड़कियों को खेलने के लिए गुड़ियाँ, रसोई के बर्तनों आदि देना और लड़कों को बंदूक, कार और हवाई जहाज़ जैसे खिलौनों से खेलने के लिए प्रोत्साहित करना। दक्षिण एशिया के कामगार घरों में लड़कियों से बर्तन से नहीं खेलती, बल्कि उन्हें बचपन से ही असली बर्तन, घर साफ करने और छोटे भाई बहनों को खिलाने के काम पर लगा दिया जाता है, जबकि वह खुद बच्ची होती है। दूसरे और लड़के या तो स्कूल जाते हैं या घर के काम करते हैं। इस तरह से अलग अलग बर्ताव से लड़के और लड़कियों की रुचियां एक खास दिशा में धाराबद्ध होने लगती हैं। आगे चलकर उनकी योग्यताओं, रवैयों, आकांक्षाओं और सपनों का विकास भी अलग अलग दिशाओं में होता है। कुछ खास चीज़ों से बचपन में बनी पहचान अपने चुनावों पर असर डालती है। अब देखते हैं मौखिक संदेश। मौखिक संदेश भी लड़के और लड़कियों के लिए अलग अलग होते हैं। मिसाल के लिए हम प्राय लड़कियों से कहते हैं कि ओह बिटिया कितनी प्यारी लग रही है, तथा लड़कों से कहते हैं शाबाश तुम तो खूब बड़े और तगड़े लग रहे हो। शोध अध्ययन बताते हैं कि ऐसी टिप्पणियों से लड़के और लड़कियों की स्व पहचान बनती है। घर के सदस्य बहुत छोटे बच्चों से काम करते हुए भी सीधी तौर पर उनकी जेंडर भूमिकाओं से जुड़े संदेश देते रहते हैं। इन संदेशों से यह भी पता लगता है कि किस बच्चे को कितना महत्व दिया जा रहा है। और कार्यों से पहचान, तो यह अंतिम प्रक्रिया है। लड़के और लड़कियां बचपन से अपने चारों ओर पारंपरिक पुरुषोत्तम और स्त्रियोचित गतिविधियां होते देखते हैं। लड़कियों को कहा जाता है कि वे घर के कामकाज में मां का हाथ बटाएं, जबकि लड़के पिता के साथ बाजार जाते हैं। जिन समुदायों में दोनों लिंगों के बीच अलगाव रखा जाता है, वहां लड़के लड़कियां दो अलग वातावरण में रहते हैं, दो भिन्न प्रकार की गतिविधियां देखते हैं। उन्हीं प्रक्रियाओं के जरिए बच्चे पुरुषत्व और नारीत्व का अर्थ समझते हैं और धीरे धीरे जाने अनजाने में उसे अपने व्यक्तित्व का हिस्सा बनाते चले जाते हैं। इस तरह से समाजीकरण की प्रक्रिया चलती रहती है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, बच्चों की अस्मिता को प्रभावित करने वाले चार कारकों का नाम लिखना है। 2019 डीएलएड में आया हुआ क्वेश्चन है ये। और इसके अथवा में जहां बात करें तो अथवा में है समाजीकरण का अस्मिता के विकास पर प्रभाव है, अस्मिता को प्रभावित करने वाले कारकों को संक्षेप में बताना है। आठ नंबर का क्वेश्चन आपके ये क्वेश्चन अब इसकी बार आ सकता है। तो अस्मिता के बारे में जानते हैं। आइडेंटिटी यह विशिष्ट लक्षण है जो किसी व्यक्ति से संबंधित हो सकता है अथवा समूह सदस्यों द्वारा साझा किया जाता है। इसे विशिष्ट लक्षण इसलिए कहा जाता है क्योंकि समाज में व्यक्ति एवं समूह की स्थिति को निर्मित करने में इसकी महत्वपूर्ण भूमिका होती है। अस्मिता की निर्मित एक व्यापक प्रक्रिया है जो किसी भी व्यक्ति अथवा समूह के लिए उसके उद्भव से ही प्रारंभ हो जाती है। व्यक्ति अथवा समूह अपने अनित अपने अतीत व अपने वर्तमान दोनों के माध्यम से अस्मिता का निर्माण करता है। अस्मिता एक सार्वभौमिक अवधारणा नहीं है जिसे व्यक्ति अथवा समूह विशेष के लिए किसी भी स्थिति या संदर्भ में सदैव स्थायी माना जा सके, बल्कि यह संदर्भ आधारित अवधारणा है जो परिस्थिति, स्थान व संदर्भ के अनुसार बदलती रहती है। अस्मिता जो है सार्वभौमिक अवधारणा नहीं है, स्थायी नहीं है, यह परिस्थिति, स्थान और संदर्भ के अनुसार बदलती रहती है। जैसे सामाजिक किसी धार्मिक त्यौहार के दौरान उस धर्म के जुड़े व्यक्तियों की एक सामूहिक अस्मिता हो जाती है, पर किसी दूसरी परिस्थिति में उन्हीं लोगों के अलग समूह बन जाते हैं जिसकी अस्मिता अलग अलग विचारधाराओं से प्रभावित होती है। बच्चे अस्मिता के निर्माण की प्रक्रिया भी अति जटिल है। परिवार, समुदाय, धर्म आदि के अलावा विद्यालय का प्रभाव भी इसकी अस्मिता निर्माण पर पड़ता है। जैसे समाज में कई बच्चों के तेज अथवा मंद होने की पहचान इस आधार पर की जाती है कि वे किस विद्यालय में पढ़ने जाते हैं। बच्चे का लड़का अथवा लड़की होना भी इसके अस्मिता निर्माण में अहम कारक हो सकता है। समाज कई प्रकार से बच्चों के अस्मिता को गढ़ने के कार्य में सदैव लगा रहता है। अस्मिता के निर्माण की प्रक्रिया समाज के द्वारा आरोपित नहीं होती, बल्कि यह एक सक्रिय प्रक्रिया है जिसमें व्यक्ति अथवा समूह की भूमिका महत्वपूर्ण होती है। अस्मिता का निर्माण किसी एक कारक पर निर्भर नहीं करता है, बल्कि इसका निर्माण व्यक्ति अथवा समूह के सांस्कृतिक व राजनीतिक परिदृश्य आदि पर भी आधारित होता है। इस प्रकार समाजीकरण की प्रक्रिया के द्वारा बच्चे की अस्मिता के विकास पर बहु बहुआयामी प्रभाव पड़ता है। अब बच्चों की अस्मिता को प्रभावित करने वाले कारक जो चार कारक हैं वो कौन कौन से हैं? क्षेत्र है पहला, दूसरा है धर्म, तीसरा जाति और चौथा है लिंग। पहला क्षेत्र की जहां बात करें तो समाजीकरण के प्रमुख घटकों में क्षेत्रीयता का विशिष्ट स्थान है। बच्चे का जन्म अथवा लालन पालन जिस परिवेश अथवा क्षेत्र में होता है उसी के अनुरूप उसका समाजीकरण स्वतः ही होता रहता है। प्रत्येक राष्ट्र विभिन्न क्षेत्रों में विभाजित होता है और विभाजित क्षेत्रों की अपनी विशिष्ट पहचान होती है। क्षेत्रीय विशेषताएं व लक्षण बच्चे की अस्मिता को प्रभावित करते हुए उसकी अस्मिता के परिचायक बन जाते हैं, जैसे बिहारी, बंगाली, मेवाड़ी, मारवाड़ी, पहाड़ी आदि।
अब दूसरा धर्म के बारे में। धर्म प्रत्येक बच्चे जो जन्म प्राप्ति के पश्चात समाज में कुछ करणीय व अकरणीय तत्वों को अंगीकृत करता है एवं उसी के अनुरूप अपने व्यवहार व अनुशासन को दूसरों के सम्मुख प्रदान करता है। समाज बच्चे के व्यवहार को नियंत्रित करता है। वैश्विक परिस्थितियों में धर्म अनुवांशिकता आधारित परिलक्षित होता है। बच्चा जन्म के पश्चात जिस धर्म से पलता बढ़ता है उसी के अनुरूप अपने आदर्शों, अनुशासन, व्यवहार मूल्यों एवं आध्यात्मिक मूल्यों के साथ समाजीकृत हो जाता है। बच्चे की धर्म अस्मिता उसके पालन के धर्म के अनुरूप विकसित होती जाती है। अगला है जाति। तो आदिकाल से मानव समाज के विभाजन का एक मुख्य आधार जातियां रही है। प्रत्येक जाति की अपनी कुछ विशेषता होती है जिसका प्रभाव उस जाति के बच्चों की अस्मिता पर पड़ता है। यथा विविध जातियों के रीति रिवाजों, परंपराओं, मान्यताओं एवं सामाजिक नियमों के आधार पर जाति विशेष के लोगों के व्यवहार, रीतियां, नीतियों में विभिन्नताएं दिखाई देती है। यह भिन्नताएं उस जाति में पलने बढ़ने वाले बच्चों की अस्मिता को प्रभावित करती है। अगला है लिंग। तो लिंग से हम बात करें तो मानव समुदाय को लैंगिक आधार पर माना जाता है। समग्र वैश्विक समाज में महिलाएं व पुरुष अपनी क्षमताओं, विशेषताओं के कारण विशिष्ट अस्मिता धायता की होती है। तो दोस्तों ये थे सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की दोस्तों हमने इस वीडियो में बात कर ली है। इनसे बाहर आपका कोई भी क्वेश्चन नहीं होगा और आप पिछले साल के पेपर्स जरूर से देख लें। हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में आपको सारे वीडियोस पिछले साल के मिल जाएंगे, तो आप उन्हें एक बार ज़रूर से देख लें। और धन्यवाद दोस्तों, वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हमारे चैनल पर बीएसटी से रिलेटेड हर प्रकार की अपडेट जो है सबसे पहले प्रोवाइड करवाई जाती है, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें।